नवशकार बोल्ड स्काई में आप सभी का स्वागत है माना जाता है कि मौनी अमवस्या के दिन गंगा जल अम्रत बन जाता है इसलिए माग स्नान के लिए मौनी अमवस्या को बहुत ही खास माना गया है इस दिन व्रदी को मौन धारन करते हुए दिन भर मुनियों सा अचारन करना पड़ता है इसी कारण ये अमवस्या मौनी अमवस्या कहलाती है मौनी अमवस्या का तेहवार 24 जर्मरी यानि कि आज मनाया जाएगा जोतिश शास्रवा धार्वेक द्रिष्टी से ये तिथी बहुती महतपूर होती है कुंडली के प्रित्रदोष्ट से मुक्ती पाने के लिए इस तिथी का विशेश महतव होता है क्यूंकि इस तिथी को स्नान दान आधी के लिए बहुती फलदाई माना जाता है इस बार की मौनी अमवस्या बहुत ही खास है इस दिन क्रहों का एक विशेश संयोग बन रहा है मौनी अमवस्या पर मकराशी में सूरे चंद्रमा और बुध की यूती होगी जो की विशेश फलदाई होगी इसके अलावा इस दिन ही शनी अपनी मकर राशी में प्रवेश करेंगे इसके साथ ही गुरू और केतु की यूती धनुराशी में होगी इस मौने अमवस्या पर तीर्थ स्थलो पर स्नान करना विशेश फलदाई हो जाएगा एक साफ आसन पर बैठ कर पूर्व दिशा की तरफ मू करें और एक कामबे की लोटे में गंगाजल भर कर रखें लाल चंदन या रूद्राक्ष की माला से गायतरी मंद्र का जाप करें इसके बाद लोटे के गंगाजल को सारे घर में छड़क दे घर में कोई व्रक्ती बेमार हो तो उसकी स्वस्थ होने के बाद जरुत मन्द लोगों को पित्तरों के नाम से भोचन जरूर कराएं हो सके तो किसी मंदिर में छोटे छोटे दो पीपल के पौधे लगाएं इस वीडियो में फिलाल इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ